हेलो एवरीवन, और आज की recipe है मूंग दाल की बर्फ़ी। बहुत ही मज़ेदार ये लगती है। इसके लिए एक ब्लेंडिंग जार में ये भीगा हुआ मूंग का दाल है, जिसके छिलके नहीं होते वो मूंग दाल मैंने लिया है। चार से छः घंटे से भिगो लीजिए या तब तक जब तक आप इसे इस तरह तोड़ कर देखें तो ये easily टूट जाए। दाल को बहुत अच्छी तरह से धो लीजिएगा और अब इसको हम पीसेंगे। मैंने ब्लेंडिंग जार में डाला है दाल और थोड़ा सा पानी मैं इसमें डालूँगी जिससे दाल आसानी से पिस जाए। एकदम ही स्मूथ पेस्ट हमको इसका चाहिए। अब ये दाल पकाना शुरू करेंगे। मैंने एक पैन में लिया है घी। रेशो मैं आपको बता देती हूँ, एक कप दाल के लिए आप आधा कप से लेकर एक चौथाई कप, आपकी मर्ज़ी है घी आप कितना डालना चाहें। वैसे तो एक कप दाल के लिए एक कप ही घी डलता है, बट आपकी मर्ज़ी, आप घी की क्वांटिटी रिड्यूस कर सकते हो। गैस मैंने ऑन नहीं किया था, आपने नोटिस किया। घी में दाल मिला दीजिए और अच्छी तरह से जब ये मिल जाए तो गैस ऑन करके इसे पकाना शुरू करें। जैसे ही आप गैस ऑन करके इसको पकाना शुरू करते हो इसमें लम्प्स बनने लगेंगे, बट don't worry, ये इसका नेचर ही है, पर आप इस पर काम करते रहिएगा, ये धीरे धीरे टूट जाएंगे। यहाँ देखिए सारी दाल इकट्ठी हो गई है, एकदम ही लंपी हो गई है, but keep working on it. थोड़ा थोड़ा सा इसे प्रेस करते रहिए, ब्रेक करते रहिए और स्टर कर करके भूनते रहिए। मूंग की दाल की हलवा या बर्फ़ी बनाने में यही सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, यही सबसे ज़्यादा टायरिंग पार्ट होता है, बाकी और कुछ भी इसमें मेहनत वाला काम नहीं है। इसको भूनते रहिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पे। पैरेलली मैं इसके लिए चाशनी बनाने रख रही हूँ। मैंने आपको बताया था एक कप अगर आप मूंग की दाल लेते हो तो फिर एक ही कप आपको यहाँ पे चीनी लेना होगा और अराउंड थ्री फोर्थ कप आप इसमें डाल दीजिए पानी और ये चाशनी पकने के लिए रख दीजिए। मूंग की दाल को मत भूलिएगा, इसे चलाते रहिए वरना ये एक तरफ से ज़्यादा कलर ले लेगी। And keep pressing and breaking those lumps. चाशनी में मैंने थोड़ा सा केसर डाल दिया है। अभी जो चाशनी है इसको उबलने के लिए रखिए। जो मूंग की दाल की बर्फ़ी के लिए जो चाशनी जाती है ना, वो भी अलग तरह से बनती है। मैं आपको बताऊंगी क्या तरीका है चेक करने का। फ़िलहाल मूंग की दाल का जो जो मूंग की दाल है बेसिकली इसका जो पाउडर है इसको हम भून रहे हैं ना, भूनते भूनते ये देखिए कितने छोटे छोटे ग्रेन्स हो गए हैं इसके, और ये बहुत आसानी से इस स्टेज तक पहुंच जाता है। बस कीप प्रेसिंग एंड ब्रेकिंग। थोड़ी देर बाद जैसे सूजी भुनने के बाद क्रिस्पी हो जाती है ना, आपको ये ऐसा फील होगा। हल्का इस पर ब्राउन कलर आने लगेगा, खुशबू बहुत अच्छी आने लगेगी, तो गैस बंद कर दीजिए। लुक एट this. लेकिन अभी भी जो मूंग की दाल है इसमें घी है, पैन गरम है, तो आप थोड़ी देर इसको स्टर करते रहिए वरना ये एक तरफ से रंग पकड़ लेगा। ये बिल्कुल ही क्रिस्पी क्रिस्पी आपको लगेगा। यहाँ पे चाशनी भी चेक कर लेते हैं। जो मूंग की दाल की बर्फ़ी के लिए चाशनी जाती है वो एक तार या दो तार की नहीं होती, वो काफ़ी गाढ़ी हो जाती है ऐसी चाशनी। इसके लिए जो चाशनी चाहिए वो बिल्कुल वैसी जैसे रसगुल्ले के लिए होती है, एकदम हनी की तरह चिपचिपी, पर उसमें तार नहीं आता। हद से हद आधा तार आप उसमें देख पाओगे। और यहाँ डल रहा है एक ही कप मिल्क पाउडर। यूँ तो इसमें खोया जाता है तो आप एक कप खोया डाल सकते हो, बट ये थोड़ा सा शॉर्टकट है, इंस्टेंट वेरिएशन है। गैस बंद ही है अभी भी। मैंने यहाँ पे डाला है स्किम्ड मिल्क पाउडर, वो डेयरी वाइटनर नहीं है ये।
अच्छी तरह से मूंग के दाल का जो आपने पाउडर जो सेक के रखा है मूंग की दाल को, उसमें मिल्क पाउडर और चाशनी मिला दीजिए और अच्छी तरह से पहले इसको मिक्स कर लीजिए, क्योंकि आप गैस ऑन करके मिक्स करोगे ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, इसमें बहुत लम्प होंगे, ये तुरंत ही कुक होना शुरू हो जाता है। तो पहले आप इसे मिक्स कर लीजिए, दो तीन मिनट का टाइम लगेगा। इसके बाद गैस ऑन करके इसको चलाते हुए पकाना शुरू कीजिए। और मैं पहले जितने लम्प मैं ब्रेक कर सकती हूँ उतना करके फिर इसकी गैस ऑन करके इसको पकाना शुरू करूँगी। यहाँ पे मार्केट जैसा कलर देने के लिए मैंने डाला है थोड़ा सा फूड कलर ऑरेंज। आप ये स्टेप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं, इट्स टोटली ऑप्शनल। सिर्फ इसको बेटर लुक देने के लिए मैंने ये ऐड किया है। ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स करते रहिए, भूनते रहिए। मैं गैस ऑन कर रही हूँ इस वक्त क्योंकि अच्छी तरह सब कुछ मिक्स हो गया तो मैं अब इसे पकाना शुरू करूँगी और ये बहुत ही जल्दी इकट्ठा भी हो जाता है। मूंग की दाल की बर्फ़ी और हलवा ट्रेडिशनली मूंग की दाल को भिगो कर ही बनाया जाता है, बट इसके थोड़े शॉर्टकट्स भी हैं, वो recipe भी मैं जल्दी आपके साथ शेयर करूँगी, बट ट्रेडिशनली इसी तरह बनता है। थोड़ी ही देर में ये देखिए इस तरह इकट्ठा होने लगेगा, आपको फील होने लगेगा कि ये जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ गया है। जिस बर्तन में आपको ये बर्फ़ी जमानी है वो पहले से तैयार करके रखें। मुझे ये बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी लग रही है। एक बॉल जैसा बीच में ये इकट्ठा हो रहा है ना, तो मैंने गैस बंद कर दिया। गैस बंद करने के बाद भी थोड़ी देर इसे स्टर करते रहें क्योंकि मिश्रण खुद भी गर्म है और पैन भी गर्म है। फिर ये एक तरफ से हल्का ब्राउन हो जाएगा, वो आपको अच्छा नहीं लगेगा। ये तैयार हो चुका है। बर्तन मैंने पहले से तैयार करके रखा था, ग्रीस किया है, इसके ऊपर पार्चमेंट पेपर लाइन किया है और अभी इसके अंदर ये जो मिश्रण है ये डालकर मैं लेवल अप इसको कर दूंगी। पार्चमेंट पेपर लगाने से एक बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब आपको ये बर्फ़ी काटनी है ना, तो सिर्फ आप साइड से ये पेपर पकड़ के उठा लीजिए, बड़ी ही आसानी से सब कुछ बाहर निकल आता है easily. इसको डेकोरेट कर रही हूँ मैं थोड़े से पिस्ता के साथ। आप जो चाहें उस चीज़ से इसको डेकोरेट कर सकते हो। पिस्ता हरे हैं, बर्फ़ी ऑरेंज है, अच्छा कॉन्ट्रास्ट आ रहा है, इसके लिए मैंने इस नट का इस्तेमाल किया। थोड़ा सा अच्छी तरह ये जो पिस्ता आपने लगाया है या कोई और दूसरा ड्राई फ्रूट अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो इसे थोड़ा सा ना बर्फ़ी में प्रेस कर दीजिए। इससे ये क्या होगा, ये बर्फ़ी के अंदर चला जाएगा और जब आप काटेंगे, बर्फ़ी सर्व करेंगे, खाएंगे तो ये झड़ झड़ कर नहीं गिरेगा। अब ये बर्फ़ी जाएगी सेट होने के लिए रूम टेम्परेचर पे डेढ़ से दो घंटा इज़ इनफ, आराम से जम जाएगी। इसको फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। मैं थोड़ा सा इसे और गार्निश करूँगी चांदी की वरक के साथ to make it look more beautiful and appealing, but ये भी ऑप्शनल है, आपको पसंद आता है तो आप कीजिए, नहीं पसंद है तो मत कीजिए। ये सेट हो गया है डेढ़ से दो घंटे में। अब ये बर्फ़ी काटने का वक्त है और थोड़ा सा चारों तरफ नाइफ़ फिरा लीजिए, वैसे इसकी ज़रूरत भी नहीं है। Parchment paper has done its job. आप साइड से दोनों एजेस पकड़िए, उठा लीजिए, ये आराम से निकल आता है। और उसके बाद जैसे आपको शेप, पीसेस कितने बड़े कितने छोटे चाहिए उस तरह से काट लीजिए और आपकी मूंग की दाल की बर्फ़ी तैयार है। इस recipe को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आगे बहुत सारे फेस्टिवल भी हैं, आप जब ये बनाओगे मुझे याद करोगे। Thank you for watching guys, take care, bye bye and enjoy.